डॉक्टर निशिकांत विष्णु टिपले जी नमस्कार. हृदय रोग मरीजों में या जनरल पब्लिक में कैसा आएगा, इसका कारण क्या हो सकता है, आप बता दीजिए.
सबसे पहले आदिलाबाद के 100.2 श्रोताओं को मेरा नमस्कार. आपका जो सवाल है उसका मैं आंसर ऐसा दूंगा कि हार्ट का जो प्रॉब्लम है हृदय का, उसके काफ़ी टाइप्स होते हैं. जैसा बच्चों में होते हैं, बच्चों में छोटे बच्चों में होल्स होते हैं, फिर बड़ों में वॉल्स के प्रॉब्लम होते हैं. जैसा एक हार्ट है, चेम्बर्स होते हैं चार, तो उसको डोर रहते हैं जिसको हम वॉल्स बोलते हैं, उसके प्रॉब्लम होते हैं. और तीसरा हार्ट के जो नस रहते हैं, वेसल जिसको हम बोलते हैं आर्टरीज, कोरोनरीज आर्टरीज हमारे लैंग्वेज में, उसमें कभी कभी ब्लॉकेजेस आ जाना, हार्ट के मसल कमज़ोर हो जाना, उससे हार्ट की पंपिंग कम हो जाती है. तो इस प्रकार हार्ट के ऐसे काफ़ी टाइप के प्रॉब्लम होते हैं, जैसे बच्चों के होल्स, वॉल्स प्रॉब्लम और हार्ट के ब्लॉकेजेस.
मरीज का लक्षण कैसा रहेगा, महिलाओं में हृदय का रोग का लक्षण कैसा रहेगा, व्यत्यास क्या रहता है, बता दीजिए.
लक्षण इनके काफ़ी होते हैं. जैसा किसी को अगर ब्लॉकेजेस अगर है हार्ट में, जिसको हम कोरोनरी आर्टरीज बोलते हैं, तो पेशेंट को थोड़ा दम आता है, चले तो छाती में दर्द होता है, सांस फूलती है, पैर में सूजन आती है, कभी कभी चक्कर आती है. किसी किसी को वॉल का प्रॉब्लम है तो उनको भी थोड़ा ज़्यादा चले तो दम आना, सांस फूलना, छाती में दर्द होना या सूजन आना, चक्कर आना. तो वो डिपेंड करता है कि उनको कौन सा प्रॉब्लम है, वॉल का है या हार्ट ब्लॉकेजेस का है. जैसा अभी आप देख रहे हैं कि महिलाओं में भी आजकल हार्ट का प्रॉब्लम बढ़ रहा है, उनमें थोड़ा चले काम किए तो उनको दम आता है, सांस फूलती है या थोड़ा छाती में दर्द होता है, लेफ्ट साइड में भी जाता है, वो कभी कभी जॉ में जाता है. तो इस प्रकार हार्ट का कैसा भी प्रेजेंटेशन रह सकता है. तो ये अगर लक्षण अगर आपको दिखते हैं तो आप तुरंत किसी कार्डियोलॉजिस्ट या फिजिशियन के पास जाके आप चेकअप करा लीजिए और जो बेसिक टेस्ट है तुम्हारा ईसीजी, हार्ट रिलेटेड इको, वो करा लीजिए.
डॉक्टर जी, एक ज़माने में साठ साल के उम्र में व्यक्तियों को हृदय का रोग अटैक होता था, लेकिन अभी उम्र से संबंध नहीं है, सभी जनों को आ रहा है. इसका वजह क्या हो सकता है, आप बता दीजिए श्रोताओं को.
ये काफ़ी अच्छा सवाल पूछा है कि अभी हार्ट डिजीज़ को कोई एज नहीं रही है, काफ़ी यंग एज में भी हो रहा है, 25 साल, 28, 30 साल, ऐसे भी लोगों को आजकल हार्ट के प्रॉब्लम शुरू हो रहे हैं, हार्ट अटैक आ रहा है. इसका मेन कारण है हमारा लाइफस्टाइल. लाइफस्टाइल काफ़ी चेंज हो गया है. लोग उनका फूड फूड हैबिट्स वो काफ़ी बदल गए हैं. जैसा जंक फूड खाते हैं, ऑयल, उनके फूड्स में ऑयल ज़्यादा रहता है, ऑयल मसाला ये सब, उससे कम उम्र में भी हार्ट के प्रॉब्लम अभी दिखने हमें दे रहे हैं.
ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। हृदय अच्छा घट रहने के लिए कौन सा अनाज खाना चाहिए, बता दीजिए.
हृदय अच्छा रखने के लिए तो बेसिकली आपको चलना फिरना काफ़ी ज़रूरी है, जॉगिंग और योगा एक्सरसाइज. और जहाँ तक फूड हैबिट्स का सवाल है तो आप जितना हो सके जंक फूड्स अवॉइड कीजिए, मसाला, ऑयल ऐसे फूड्स अवॉइड कीजिए और खाने में आप ग्रीन वेजिटेबल्स खा सकते हैं, फ्रूट्स खा सकते हैं और आपके जो कड़धान्य जिसको हम बोलते हैं वो खा सकते हैं। तेल के जो पदार्थ है, घी वगैरह, वो आप फूड्स में थोड़ा कम खाइए क्योंकि उसमें जो फैट्स का जो परसेंटेज है वो ज़्यादा रहता है।
तेल या डालडा, घी, परसेंटेज
और हमारे स्टडीज़ में ऐसा फाइंड आउट हुआ है कि जो ब्लॉकेजेस में जो बनते हैं उसमें कोलेस्ट्रॉल और शुगर ऐसे दो पदार्थ पाए गए हैं। इसलिए खाने में ये अगर चीज़ें कम रही है तो ऑब्वियसली आपको ब्लॉकेजेस आने के संभावना कम रहेंगे।
जनरली ऐसा कितना रहना चाहिए कोलेस्ट्रॉल परसेंटेज आदमियों को?
उसके डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज़ है, जैसा ट्राइग्लिसराइड्स, कोलेस्ट्रॉल, उसका लिपिड प्रोफाइल बोलते हैं हम जिसको, उसमें काफ़ी कंपोनेंट्स होते हैं, ट्राइग्लिसराइड्स, कोलेस्ट्रॉल, तो उनके कुछ नॉर्मल रेंज रहते हैं, तो वो नॉर्मल रेंज में रहना है। तो आप कहीं भी लैब में चेकअप करा के वो रेंजेस विद इन नॉर्मल रेंज है वो आप करा लीजिए।
और एक प्रश्न ये है कि ज़्यादा सा लोगों में ठंड काल में मरीजों में या जनरल पब्लिक में हृदय का रोग आता है, किस लिए आता है, कारण बता दीजिए।
ठंडी में क्या होता है कि जो अपने जो हार्ट के आर्टरीज बोलते हैं, जिसको हम कोरोनरी आर्टरीज बोलते हैं, हृदय रोग आने का कारण यही होता है कि हार्ट के जो नशा है, जो आर्टरीज है, वो सिकुड़ जाती है, तो उससे क्या होता है, ब्लड फ्लो हार्ट को कम हो जाता है। तो इसका प्रमाण संकुचित होने का ठंडी के सीजन में ज़्यादा होता है। इसलिए हम बोलते हैं कि जो जिसको हार्ट का प्रॉब्लम है तो ऐसे पेशेंट्स ने थोड़ा सा खुद को विंटर से प्रोटेक्ट करना है।
हार्ट अटैक आने से पहले आधा घंटे पहले मरीज के शरीर में क्या लक्षण दिखाई देगा, हमारा प्रिय श्रोताओं को बता दीजिए।
काफ़ी अच्छा सवाल पूछा है। मेरे 100.2 FM श्रोताओं को मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आपको महसूस हुआ कि आपको थोड़ा छाती में भारी भारी लग रहा है या पसीना आ रहा है, दम आ रहा है, तो आप तुरंत हार्ट चेकअप करवा लीजिए और एक ईसीजी करवा लीजिए। हाफ आवर पहले आपको ऐसे लक्षण दिखाई में पड़ेंगे कि आपको ऐसा पसीना आएगा, आपको भारी भारी छाती में लगेगा, घबराहट होंगी या दम आएगा, तो ऐसे कुछ लक्षण हैं। ऐसा अगर दिखे तो आप तुरंत पास के फिजिशियन डॉक्टर को दिखा दीजिए।
हार्ट अटैक में ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम आता है ना, ये किस लिए आता है, इसका मुख्य कारण क्या हो सकता है, बता दीजिए।
हार्ट अटैक आने का मुख्य कारण तो ये है कि आर्टरीज से ब्लड फ्लो स्टॉप हो जाता है या कम हो जाता है। इसमें भी दो तीन वैरायटीज़ होती है, जैसा कभी कभी ब्लड में क्लॉट बन जाता है और वो हमारे वेसल में जाके चिपक जाता है, तो उससे क्या होता है कि वो ब्लड फ्लो पूरा बंद हो जाता है अपने जो हार्ट के मसल्स को, और उससे हम उसको जनरल लैंग्वेज में हार्ट अटैक बोलता है, हम हमारे लैंग्वेज में मायोकार्डियल इन्फार्क्शन बोलते हैं। तो ये जितना समय हार्ट का जो ब्लड फ्लो कम रहेगा या बंद रहेगा उतना आपको हार्ट डैमेज होगा। तो एक तो क्लॉट होना या ऑलरेडी किसी को ब्लॉकेजेस रहते हैं वो रप्चर हो जाना, वो जो ब्लॉक रहता है वो रप्चर होके फिर वो हंड्रेड परसेंट बंद हो जाता है और आपका ब्लड फ्लो बंद हो जाता है। तो वो डिपेंड करता है कि वो कौन से पार्ट में हुआ है, कौन से आर्टरीज में हुआ है। अगर मेन आर्टरी में हुआ है तो वो सीवियर अटैक आता है, जिसका हम जैसा हम लेफ्ट मेन कोरोनरी आर्टरीज बोलते हैं, अगर उसमें क्लॉट हो गया तो पूरे हार्ट का ब्लड फ्लो बंद हो जाता है, तो तुरंत वो मेजर अटैक आता है, पेशेंट को टाइम नहीं मिलता है। या कहीं अगर आपका बीच में कई ब्लॉकेजेस हुए हैं और वो 90 परसेंट नाइन्टी फाइव परसेंट है और कुछ ब्लड फ्लो चालू है तो उतना पेशेंट को सीवियरिटी थोड़ा कम रहता है, छाती में दर्द, दम आना, ऐसा वो सिम्टम्स बोलते हैं। उनको थोड़ा सा हॉस्पिटल जाने के बाद उनको डायग्नोसिस वगैरह करके ईसीजी निकाल के उनको हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं।
कुछ मरीजों को हृदय का रोग नींद में आता है, इसका लक्षण क्या हो सकता है, कैसे रोग को नियंत्रण करने का कुछ इलाज है क्या, आप बता दीजिए।
ये काफ़ी अच्छा सवाल पूछा है। काफ़ी टाइम नींद में लोगों को हार्ट अटैक आके उनका पता नहीं चलता है।
पता नहीं चलता।
अभी हार्ट के काफ़ी कंपोनेंट्स होते हैं, जैसा मसल्स, कोरोनरी आर्टरीज जिसको हम नस बोलते हैं हार्ट का, और एक conduction system, nerve conduction system. एक तो जैसा मैंने आपको बताया कि ब्लॉकेजेस आके ब्लड फ्लो कम हो जाना, हार्ट अटैक आना, ये एक है। दूसरा नर्व्स रिलेटेड जैसा कंडक्शन सिस्टम रहता है, अगर जो रेगुलर नॉर्मली हमें रेगुलर रहती है जब जिसको हम नॉर्मल साइनस रिदम बोलते हैं, कभी कभी वो अगर इम्प्रॉपर हो गई या इरेगुलर हो गई तो उससे भी कभी कभी रिदम प्रॉब्लम होता है, जिसको हम इरेगुलर हार्ट बीट बोलते हैं या हमारे लैंग्वेज में वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया, वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन बोलते हैं। तो नींद में ऐसा अगर हुआ तो पेशेंट सडनली बेड पे ही उनका एक्सपायर होता है।
एक्सपायर्ड हो सकता
तो ऐसे काफ़ी इसलिए हम देखने को मिलता है कि पेशेंट रात में ही एक्सपायर्ड हो गया। तो उसके ये एक दो रीज़न है, एक तो मेजर हार्ट अटैक आना या रिदम प्रॉब्लम होना, रिदम इरेगुलर हो गए फिर, इसलिए इसका ये हम रोक कैसे सकते हैं कि भाई एक रेगुलर आप हार्ट चेकअप करवाते रहिए, आपका फूड हैबिट्स, आपका एक्सरसाइज, ये सब करवाते रहिए, तो फिर आप थोड़ा सा हार्ट आने के लिए आप प्रिवेंट कर सकते हैं।
बीपी बीपी आजकल के नौजवानों में हृदय का रोग किस लिए आएगा, प्रमाद कारक क्या हो सकता है, आप बता दीजिए।
ये काफ़ी अच्छा सवाल है। आजकल देखने मिल रहा है कि काफ़ी यंग एज में अटैक आ रहे हैं। इसका मेजर प्रॉब्लम है कि उनका फूड हैबिट्स, उनका लाइफस्टाइल, स्ट्रेस, वो भी मेन फैक्टर है। जैसे बच्चों में जो यंग एज में है तो क्लॉटिंग टेंडेंसी ज़्यादा हो जाती है, तो क्लॉट अगर आर्टरीज में, ये जो वेसल्स में अगर बन जाते हैं, चिपक जाते हैं, तो उससे हार्ट अटैक आने की संभावना ज़्यादा रहती है।
कुछ लोगों में व्यायाम करते करते हृदय रोग आके गिर जाते हैं, इसका वजह क्या हो सकता है, निवारण मार्ग बता दीजिए डॉक्टर जी।
काफ़ी टाइम देखने को मिलता है कि पेशेंट एक्सरसाइज करते समय, दौड़ते समय या कोई ट्रेडमिल टेस्ट जिसको बोलते हैं वो करते समय पेशेंट को हार्ट अटैक आता है। तो मैं ये बताना चाहूँगा कि ऐसे पेशेंट्स को पहले से ही ब्लॉकेजेस होने की संभावना रहती है, और जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारा जो हार्ट का जो ब्लड का जो जो डिमांड रहता है वो बढ़ता है, और ब्लॉकेजेस होने के कारण उतना हम सप्लाई नहीं मिल पाता है। तो काफ़ी टाइम इसलिए पेशेंट्स को हार्ट अटैक आते हैं, ऐसा देखने को मिला है। इसलिए कुछ एक्सरसाइज अगर आप कर रहे हैं या प्लानिंग कर रहे हैं तो एक आप बेसिक एक हार्ट चेकअप करा के कीजिए, ऐसा मेरा श्रोताओं का कहना है।
और एक बात यह है कि माइग्रेन, सिर का दर्द भी एक कारण हो सकता है ना हृदय रोग अटैक होने के लिए।
वैसे तो हार्ट के अटैक के काफ़ी सिम्टम्स होते हैं, एक तो आपको छाती में ऐसा भारी भारी लगता है, दम आता है, में दर्द होता है लेफ्ट साइड में, या कभी कभी जॉ में दर्द होता है, या कभी कभी पेट में दर्द होता है। तो माइग्रेन भी एक सिम्टम है जो ये बताता है कि हार्ट आ सकता है। तो इसलिए अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपको ज़्यादा माइग्रेन है, साथ में आपको चेस्ट पेन या लेफ्ट हैंड पेन भी हो रहा है, तो आप तुरंत एक कार्डियोलॉजिस्ट या आप नज़दीक के फिजिशियन को आप कंसल्ट कर लीजिए।
और एक बात यह है कि कुछ चिल्लरों में हृदय को छोटा सा सुराख रहता है, इसका वजह क्या हो सकता है? इसका निर्मूलन करने के लिए आप कुछ ट्रीटमेंट बता दीजिए।
बच्चों में सुराग होने के तो दो रीज़न मेन है। एक तो जेनेटिक्स, किसी के जीन्स में जैसे डाउन सिंड्रोम है, ऐसे काफ़ी सिंड्रोम्स है, तो ऐसे बच्चों को हृदय में छेद होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। और दूसरा ऐसा है कि जो हार्ट जब हमारा जब बनता है, जब फॉर्मेशन होता है, जब हम मदर के पेट में जब रहते हैं तो हमारा हार्ट ऐसा ग्रो होता है, तो कभी कभी कुछ जो पार्ट्स है वो बराबर ग्रो नहीं होते हैं, वो पार्ट छूट जाते हैं, उसके कारण हार्ट में सुराग होने के चांसेस रहते हैं। तो इसलिए हम प्रेगनेंसी में हाँ जांच करा लीजिए, उसमें आपको पता चल जाएगा कि हार्ट है, होल है, नहीं है और कितने प्रमाण में है, उस हिसाब से फिर आपके डॉक्टर आप कंसल्ट कर सकते हैं।
C A D coronary artery disease, इसका चिकित्सा विधान क्या हो सकता है, आप बता दीजिए।
कोरोनरी आर्टरी डिजीज यानी अपने जो हार्ट के नशा है, कोरोनरीज जो ब्लड वेसल्स बोलते हैं उनको, रक्त नलिका, उसमें ब्लॉकेजेस हो जाना, क्लॉट हो जाना, इसके काफ़ी कारण है। जैसा पेशेंट किसी को शुगर होता है, कोलेस्ट्रॉल होता है, हाइपरटेंशन होता है या किसी थायराइड रहता है, तो ऐसे पेशेंट को आपको ब्लॉकेज होना या कोरोनरी आर्टरी डिजीज होना थोड़ा ज़्यादा संभव है। इसलिए इन पेशेंट ने अपना शुगर, थायराइड ये अंडर कंट्रोल रखना, बीपी ये सब कंट्रोल रखना है और साथ में पदार्थ, फूड हैबिट्स और एक्सरसाइजेस वगैरह रेगुलर करना है।
हृदय रोग मरीजों को किस तरीके के एग्जामिनेशंस करते हैं?
जैसे आपने बोला कि हृदय संबंधी अगर आपको जानना है, आपको हार्ट का खुद चेकअप कराना है, तो इसके काफ़ी टेस्ट होते हैं। जैसे एक बेसिक टेस्ट तो ईसीजी होता है, उसके बाद एक टू डी इको होता है जिसको हम अल्ट्रासाउंड स्कैनिंग बोलते हैं हार्ट का, और इसके बाद थर्ड टेस्ट कोरोनरी एंजियोग्राफी बोलते हैं जिसको हम जिसमें हम डायरेक्ट एक नीडल लगा के एक ब्लॉकेजेस है क्या वो देखते हैं। और ये तीनों टेस्ट अभी आदिलाबाद में अवेलेबल है। और साथ में अगर कुछ ब्लॉकेजेस अगर आए हैं तो एंजियोप्लास्टी जिसको हम ब्लॉकेज क्लियरेंस बोलते हैं, जिसको क्लियर करते हैं, जिसको हम स्टेंट ऑपरेशन बोलते हैं, वो भी यहाँ अवेलेबल है। इसके साथ में हार्ट के रिलेटेड जो पैरामीटर्स रहते हैं, जैसे ब्लड पैरामीटर्स, लिपिड प्रोफाइल जिसको कोलेस्ट्रॉल हम बोलते हैं, थायराइड प्रोफाइल है, शुगर, साथ में किडनी टेस्ट, लीवर टेस्ट, ये भी साथ में हार्ट के कराना चाहिए।
डेंजर पोजीशन में जो रोग मरीज रहते ना, उस लोगों का चिकित्सा क्या हो सकता है?
डेंजर जैसा पेशेंट को एकदम हार्ट आया है, जिसको हम लोकल लैंग्वेज में हार्ट अटैक बोलते हैं, हमारे लैंग्वेज में मायोकार्डियल इन्फार्क्शन बोलते हैं। तो पेशेंट को अचानक अगर छाती में दर्द हो गया है, पसीना आ रहा है, दम आ रहा है, कभी बीपी लो हो रहा है, तो ऐसे पेशेंट थोड़ा डेंजर जोन में रहते हैं और ईसीजी में उनको एलिवेशंस आते हैं, हम उनको स्टेमी बोलते हैं हमारे लैंग्वेजेस में। तो ऐसे पेशेंट को तुरंत ट्रीटमेंट करना ज़रूरी है। एक तो दो टाइप के ट्रीटमेंट होते हैं, एक तो इंजेक्शन लगाते हैं हम, जिसको हम थ्रोम्बोलिसिस ट्रीटमेंट बोलते हैं, और दूसरा हम डायरेक्ट प्राइमरी बोलते हैं, प्राइमरी कोरोनरी एंजियोप्लास्टी। डायरेक्ट हम लैब में जाके वो क्लॉट या जो भी थ्रोम्बस है, ब्लॉकेज है, वो निकाल देते हैं। ऐसे दो टाइप के ट्रीटमेंट हार्ट अटैक के पेशेंट को रहते हैं और ये दोनों आदिलाबाद में अवेलेबल है। आजकल वो ओपन हार्ट ना करते हुए हम थ्रू पाइप, ऐसा हाथ से पाइप लगा के वॉल रिप्लेसमेंट करते हैं, तो वो एक डेवलपमेंट है, वो भी इंडिया में काफ़ी हो रहा है, हर जगह हो रहा है।
पाइप लगाते हैं।
दूसरा एक हार्ट ट्रांसप्लांट, वो भी काफ़ी एडवांस स्टेज में है, काफ़ी पेशेंट हार्ट ट्रांसप्लांट करवा रहे हैं, वो भी इंडिया में इंडिया में अवेलेबल है वो, जैसा हैदराबाद है, बॉम्बे, बड़े बड़े सिटीज़ में हार्ट ट्रांसप्लांट फैसिलिटीज़ अवेलेबल है।
अपने पास उपलब्ध है क्या?
और बाईपास ऑपरेशन जैसा हम पूरा ओपन हार्ट करके करते थे, आजकल हम की होल करके करते हैं, एक छोटा एक होल करके, जिसको हम की होल सर्जरी बोलते हैं, तो वो भी, उसे भी हम आजकल बाईपास ऑपरेशन कर रहे हैं। तो इसलिए पेशेंट काफ़ी जल्दी रिकवर होता है, पेशेंट कम इंसिजन, कम टाके लगते हैं और पेशेंट जल्दी घर जा सकता है, घर जल्दी चल पाता है। तो ऐसे काफ़ी एडवांसमेंट अभी हार्ट के फील्ड में हुए हैं।
हृदय में वाल्व्स रहता है ना, ये वाल्व्स क्यों ब्लॉक होता है, कारण बता दीजिए डॉक्टर जी।
हृदय में ऐसे चार वॉल्स रहते हैं, एक जैसे mitral valve, aortic valve, tricuspid और पल्मोनरी वॉल्स। कभी कभी ये बच्चों में जन्म से कभी कभी ब्लॉकेज रहते हैं, वॉल ब्लॉक रहते हैं, बाय बर्थ रहते हैं।
बाय बर्थ।
हमको कुछ कुछ हम बच्चों में कुछ थ्रोट इन्फेक्शन होता है, उसका इफेक्ट भी हमारे हार्ट के वॉल पे आता है और थोड़ा उम्र बढ़ने पे वो वॉल ब्लॉकेज होते हैं, जिसको हम रूमेटिक हार्ट डिजीज़ बोलते हैं। उसमें रूमेटिक हार्ट डिजीज़ में mitral valve stenosis, aortic stenosis ये कॉमन होता है। और तीसरा एक ऐसा है कि बड़े उम्र होने पे एक डिजनरेशन जिसको बोलते हैं, डिजनरेशन, डिजनरेटिव हार्ट डिजीज़। तो जैसा जैसा आप उम्र बढ़ती है तो आपको वॉल्स आपके वीक होते हैं, उसमें कैल्शियम परत चढ़ जाती है, उससे भी आप वॉल्स आपके जम जाते हैं और ब्लॉक हो जाते हैं।
शुगर बीमारी ऐसो मरीजों को हृदय रोग आने का चांस कुछ रहता है क्या?
ये काफ़ी अच्छा सवाल पूछा है आपने। हमारे स्टडीज़ में ऐसा फाइंड आउट हुआ है कि हृदय रोग जिनको रहता है उनमें ज़्यादा तौर पे डायबिटीज़ ज़्यादा होता है, शुगर पेशेंट ज़्यादा होते हैं, साथ में कोई पेशेंट थायराइड वाले भी रहते हैं, हाइपरटेंशन वाले भी रहते हैं।
डायबिटीज पेशेंट्स।
तो ये सब फैक्टर्स है जो आपको heart disease, coronary artery disease को लीड्स करते हैं।
आप एक हृदय रोग का स्पेशल डॉक्टर है ना, आप साधारण व्यक्तियों को क्या सूचना दे सकते हैं, बता दीजिए।
मैं ये हमारे 100.2 श्रोताओं को यही सूचना दूंगा कि आप थोड़ा हार्ट प्रॉब्लम के बारे में सजग रहिए, अलर्ट रहिए, अपना फूड हैबिट, अपना लाइफस्टाइल अच्छा रखिए, डेली वॉकिंग कीजिए, कार्डियक एक्सरसाइज कीजिए, जैसा साइकिलिंग कीजिए, जॉगिंग कीजिए, खाने पीने में आप अपने फूड हैबिट्स में थोड़ा ऑयल और ये जो जंक फूड्स है, मसाला थोड़ा सा कम खाइए और तुम्हारा जो लाइफस्टाइल है, स्ट्रेस भरा जो लाइफस्टाइल है, वो आपको कम करना पड़ेगा और ये सब चीज़ें आपको फॉलो करना है। को कुछ हार्ट रिलेटेड कुछ ऐसा लगा है कि कुछ दम आ रहा है या आपको कुछ चेस्ट में दर्द हो रहा है तो आप तुरंत नज़दीक के फिजिशियन कार्डियोलॉजिस्ट को एक कंसल्ट कर लीजिए।
डॉक्टर जी, हमारा 100.2 FM श्रोताओं को हृदय रोग के बारे में और उसका ट्रीटमेंट प्रिकॉशंस के बारे में बहुत अच्छा जानकारी आप दिए थे। आप ये सब सूचना और प्रिकॉशंस देने के लिए, ट्रीटमेंट के लिए, बहुत ही अच्छा बोलने के लिए आपको स्पेशल धन्यवाद।
मेरा भी धन्यवाद। आप सब 100.2 श्रोताओं ने सुना मेरे, उसके लिए धन्यवाद।
Akashvani Adilabad 100.2 FM మనస్సు నిండా.